Hello friends, myself Bharatendu Bhushan. आज हम लोग Ramsar Convention के ऊपर जो है डिस्कशन करेंगे। देखिए, Ramsar Convention जो है, रामसर तो एक ईरान का ही जो है वो जगह है, शहर है बेसिकली, जहाँ पर जो है Ramsar Convention, कन्वेंशन जानते ही आप, एक समझौता होता है। लेकिन यह समझौता जो है वो वर्ल्ड वेटलैंड से रिलेट करता है। मतलब वेटलैंड को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए, इसी चीज़ को हम लोग कहते हैं कि Ramsar Convention वेटलैंड। ठीक है, इसके ऊपर जो है विश्व में जो है 2 फरवरी को प्रत्येक वर्ष वर्ल्ड वेटलैंड डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन अब महत्वपूर्ण पॉइंट यह आता है कि बेसिकली ये वेटलैंड है क्या। बहुत सारे फ्रेंडों के मन में यही जो है वो क्वेश्चंस होते हैं कि वेटलैंड क्या होता है। देखिए, वेटलैंड एक, जब हम लोग इकोलॉजी पढ़ते हैं या तो फिर एनवायरमेंटल साइंस पढ़ते हैं, तो एनवायरमेंटल साइंस के अंतर्गत जो है वो वेटलैंड हो जाता है एक ऐसा जगह, एक ऐसा भूमि जहाँ पर साल के प्रत्येक महीने जो है और सभी दिनों में वहाँ पर पानी का उपलब्धता बना होता है। ऐसे जगहों को हम लोग वेटलैंड कहते हैं। अब वेटलैंड को प्रोटेक्ट करना क्यों महत्वपूर्ण है? प्रश्न तो यह भी आ सकता है कि वेटलैंड से हमें क्या बेनिफिट क्या मिलता है। पहला बेनिफिट है वेटलैंड से कि वेटलैंड को एक तरीके से आप बहुत सारे इसके उपनाम दिए गए हैं, इवन कि इसे लंग्स, किडनी, इन सब फेफड़े जिसको कहते हैं, तो जो धरती है, पृथ्वी है, उस पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। अब फेफड़े का क्या काम होता है, इवन किडनी का क्या काम होता है कि ब्लड को सर्कुलेशंस को बढ़ाना, बॉडी के अंदर जो है ब्लड सर्कुलेशंस को बढ़ाना। क्यों आवश्यकता है ब्लड सर्कुलेशंस का? क्योंकि ब्लड सर्कुलेशंस होने के बाद ही जो है बॉडी लिविंग रह पाता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कि वेटलैंड को यही कारण है कि बहुत सारे नामों से जो है वेटलैंड को जो है जाना जाता है, इसका उपमा दिया जाता है। 1971 में इस यह समझौता जो है वो रामसर में, जो ईरान का एक शहर है कैस्पियन सागर के तट पर, तो यहीं पर एक समझौता होता है। काफ़ी सारे देश जो है इसमें भाग लेते हैं। तो पहली बार जो है ऐसा हुआ कि क्योंकि इस वजह से क्या है कि जो इन्वायरमेंटल क्राइसिस है आज जो ग्लोबल वार्मिंग, देखिए बहुत सारे कंटेंट है, कंटेंट जो है वो नॉर्मल कंटेंट तो आपको पढ़ने के लिए तो बहुत सारे चीज़ पढ़ सकते हैं, लेकिन जो जहाँ से जो कंसेप्ट आपका डेवलपमेंट होगा, Ramsar Convention में कुछ बहुत अधिक ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, एक कन्वेंशन है, लेकिन इस कन्वेंशंस को क्यों महत्वपूर्ण है, इवन कि यूपीएससी, बीपीएससी जैसे क्वेश्चंस जब सेट होते हैं तो Ramsar Convention पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं। तो इसके पीछे कारण क्या है, कुछ तो कारण होगा। तो उसके पीछे कारण यही है कि यहाँ पे जो इन्वायरमेंटल है इशूज है, इस चीज़ को मेन फोकस करना होता है। और वेटलैंड में जो है, जो वेटलैंड मतलब अब हम एग्जाम्पल दे के आपको समझा सकते हैं कि कौन सा किस चीज़ को वेटलैंड कहा जाता है। वेटलैंड कहा जाता है बेसिकली जैसे कि आप देखेंगे कि कोई नदी है, ठीक है, उसके कुछ ज़मीन तक, कुछ भूमि तक या हमेशा जो है पानी का बहाव लगा रहता है, तो ऐसे जगहों पे जो है मिट्टी बिल्कुल ही गीला हो जाता है, दलदला मिट्टी बन जाता है। और ये दलदले मिट्टी जो है साल के प्रत्येक दिन जो है ऐसे ही दलदला रहता है। अब होता क्या है कि जिस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, बहुत सारे परियोजना चल रहे हैं, तो होता क्या है कि उस पर मिट्टीकरण हो जाता है और उसको जो है उसके जो स्ट्रक्चर है, टोपोग्राफी है, उस चीज़ को बिल्कुल ही बदलने, बदल दिया जाता है। अब इससे परेशानी होता है कि जो भी वहाँ पे जीव जंतु हैं, जो भी वनस्पतियाँ हैं, बहुत सारे हज़ारों तरह के जो बैक्टीरिया हैं वो मारे जाते हैं। और बैक्टीरिया यदि जो है वो मारा जाता है तो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो हमारे पर्यावरण पर ही पड़ता है। तो इसी चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए एक जो है कन्वेंशंस होता है और इस चीज़ को हम लोग Ramsar Convention के नाम से जानते हैं। अब दो स्थान जो है मेन, जो मेन पॉइंट है इसके अंदर, वो समृद्ध जीव जो है विविधता को देखने को मिलती है। और सोचने की बात है कि जैव विविधताओं का मिलना ही इसका जो है महत्वपूर्ण पॉइंट जो है रेज करता है। इसकी इम्पोर्टेंस ही पूछा जा सकता है कि आखिर जो है वेटलैंड क्यों इम्पोर्टेंट है। ऐसा तो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होता है कि Ramsar Convention क्या था, ठीक है, क्योंकि एक बार क्वेश्चन पूछा भी गया है दो बार। तो Ramsar Convention जो है उससे महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर आता है कि Ramsar Convention का जो इकोलॉजिकल इम्पोर्टेंस है उस चीज़ को हम लोगों को फोकस करनी चाहिए, क्योंकि Ramsar Convention में जो मेन इश्यूज आता है वो है कि वहाँ के किस तरीके से ऐसे लैंड को प्रोटेक्ट किया जाए जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है हमारे इकोलॉजिकली बेनिफिशियल बेनिफिट हम लोगों को प्रोवाइड करता है। ऐसे ही वेटलैंड को जो है वो आर्द्र भूमि भी कहते हैं, हिंदी में आर्द्र भूमि कहते हैं। और यह एक बेसिकली सिचुएशंस है। सिचुएशंस क्या है कि जब पानी निकलता है और गिरता है, इवन गांव में आप जाएंगे कहीं पे तो गांव में आप जाकर देख सकते हैं कि गांव में जो है चापाकल होता है और चापाकल के जो भी किनारे वाले जहाँ से पानी हमेशा लगातार जो है बहता है, ऐसे जगहों पे बहुत सारे बैक्टीरिया, वायरस पर जो है अलगी, फंगल और ऐसे बहुत सारे जो है वो पेड़ पौधे भी उगना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे पानी का अवेलेबिलिटी हमेशा बना होता है। और इसी वजह से जो है रामसर का कन्वेंशन हुआ। वर्ष 2017 में जो है ये वेटलैंड को संरक्षित करने के लिए एक संरक्षण एवं प्रावधान भी नियम हुआ। तो 2017 में वेटलैंड कंजर्वेशन, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे वेटलैंड कंजर्वेशन जो है मैनेजमेंट रूल आया 2017 में, और इसी को बेसिकली लीगल फ्रेमवर्क देना था। लीगल फ्रेमवर्क था कि बहुत सारे जो लोग होते हैं, बहुत सारे कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां इवन, तो वो सब क्या करती है, इस पूरे जो भी वेटलैंड है उसको डिस्ट्रॉय करने का लगातार जो है काम कर रही है। तो ऐसे वेटलैंड डिस्ट्रॉयड नहीं हो बल्कि प्रोटेक्ट हो, इसी चीज़ को लेकर जो है ईरान में एक शहर है रामसर, एंड रामसर में कन्वेंशंस हुआ और उसी के ऊपर जो है किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए उस चीज़ पे जो है वो बात हुआ। तो आर्द्र भूमि इसे हिंदी में कहते हैं, जल प्रदूषण से मुक्त बनाती है बेसिकली, क्योंकि जब हवा चलती है तो हवा चलने के साथ जो है यहाँ पर आपको देखेंगे कि नाले से जो भी मॉइस्चर है अलग-अलग जगहों पे, तो मॉइस्चर को काफ़ी बढ़ा देता है, और जिस वजह से जो है पॉल्यूशंस, जो एयर पॉल्यूशंस है मेनली, उस एयर पॉल्यूशंस को भी डाउन कर देता है। तो इस वजह से भी इम्पोर्टेंट है। अब बायोलॉजिकल इसे सुपरमार्केट कहा जाता है। बायोलॉजिकल सुपरमार्केट का मतलब हो गया कि जहाँ पे हर चीज़ मिल जाए, वो चीज़ मिल, मिल जाए जो पूरे विश्व में मिलता हो और दुनिया के किसी भी जियोग्राफिकल जो स्पेस है वहाँ पे मिलता हो। तो ऐसा कौन सा जगह है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वो जगह बताइए जहाँ पे बहुत सारे जो है जिसे बायोलॉजिकल सुपरमार्केट कहा जाता है। तो वेटलैंड को ही सुपर बायोलॉजिकल सुपरमार्केट कहा जाता है, जहाँ पे बैक्टीरिया, एल्गी, फंगी, ओके, सभी प्रकार के जीव जंतु यहाँ पे पाए जाते हैं। एंड सेकेंड पॉइंट है फूड वेब्स का निर्माण करता है, क्योंकि यहीं से जो है फूड वेब्स का जो है जो साइकिलिंग होते हैं फूड साइकिल, उस चीज़ को भी कंप्लीट करता है। तो इसके बगैर जो है फूड साइकिल भी कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉयड हो जाता है। तो इस वजह से वेटलैंड का इम्पोर्टेंस ही है। फूड वेस्ट यानी कि भोजन जल में जो है कई खाद्य श्रृंखलाएं शामिल होती है और ऐसा माना जाता है कि फूड वेब्स परिस्थिति तंत्र में जो है जीव के खाद्य व्यवहारों का वास्तविक प्रतिनिधित्व करती है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो इस वजह से भी जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसी के बाद जो है किडनीज ऑफ द लैंडस्केप भी इसे कहा जाता है। किडनी ऑफ लैंडस्केप भी इस चीज़ वेटलैंड को माना जाता है और समझा जाता है। तो Ramsar Convention यही था। Ramsar Convention बेसिकली एक तरीके का जो है वेटलैंड को प्रोटेक्ट करने का ही प्लान था, प्लान है, अभी भी चल रहा है, कन्वेंशन है। इसके ऊपर बहुत सारे जो हैं इसके मेंबर हैं और वो मेंबर जो हैं साइन करती है। तो आई होप कि आप लोगों को ये काफ़ी इम्पोर्टेंट लगा होगा। और जो वेटलैंड है और Ramsar Convention है, वो Ramsar Convention kya hai, Ramsar Convention के ऊपर जो है काफ़ी कुछ जानकारी इकट्ठा हो गया होगा, आई होप सो। सो मिलते हैं आगे, तब तक के लिए have a nice day, take care and see you soon.